नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों अभी हम बात करने वाले कल के एक मुकाबले के बारे में जो कि खेला जाएगा नीदरलैंड्स वर्सेस आयरलैंड के बीच में। दोस्तों जैसे कि पहले दो मैचेस के भी मैंने प्रेडिक्शंस दिए थे और काफ़ी अच्छे रहे थे और मैचेस भी काफ़ी अच्छे गए हैं दोस्तों। ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस हुए नहीं है, बट कांटे की टक्कर हुई है। पिछले मैच में थोड़ा आयरलैंड ज़्यादा भारी रही, बट उसके पिछले मैच में आपने देखा ही होगा कि काफ़ी रोमांचक मुकाबला रहा था दोस्तों। तो अच्छे मैचेस चल रहे हैं दोस्तों, इंटरनेशनल क्रिकेट है, ओडीआई चल रहा है दोनों के बीच, नीदरलैंड वर्सेस आयरलैंड। तो ज़रूर मैच भी देखिएगा, फैंटेसी टीम भी ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं और कुछ ना कुछ अच्छी विनिंग ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये है थर्ड मुकाबला कल जो खेला जाने वाला है सेवन जून 2021 को। तो थर्ड ओडीआई रहेगा दोस्तों। पहले दो ओडीआई हो चुके हैं, उसमें से पहला ओडीआई जो था नीदरलैंड ने जीता था सिर्फ एक रन से, और दूसरा ओडीआई आयरलैंड ने जीता, और दोनों अभी सीरीज में बराबरी पे चल रहे हैं दोस्तों। उन दोनों मैचेस के भी थोड़ी बहुत बात हम करने ही वाले हैं आगे चल के, बट कल का जो मैच है दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले भी बताया आपको, थर्ड ओडीआई होने वाला है जो कि सेवन जून 2021 को रहेगा। और ट्रेच जो है दोस्तों वहाँ के ग्राउंड पे ये मुकाबला होने वाले, सारे मुकाबले वहीं पे हो रहे हैं दोस्तों। तो जो ग्राउंड है वो सेम ही है, जो पिच है वो भी सेम ही है दोस्तों। तो चलिए आगे बात करते हैं कल के मुकाबले के बारे में, और उससे पहले जो पहले दोनों मुकाबले हुए इसका थोड़ा सा मुआयना हम कर लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों पहले दोनों ओडीआई का थोड़ा सा आपको मैं मुआयना करा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए फर्स्ट ओडीआई जो हुआ था वहाँ पे नीदरलैंड का फर्स्ट बैटिंग था दोस्तों, और नीदरलैंड सिर्फ 195 रन बना पाई थी और ऑल आउट हो गई थी दोस्तों। 50 ओवर खेली थी, ऑल आउट हो गई थी 195 रन पे। तो वनडे मुकाबला है दोस्तों, 50 ओवर में 195 कोई बड़ा टारगेट तो नहीं था आयरलैंड के लिए, बट अच्छी शुरुआत के बाद आयरलैंड जो है दोस्तों 195 का टारगेट कंप्लीट नहीं कर पाई। अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं तो 194 ही रन कर पाई और सिर्फ एक रन से हार गई दोस्तों। Netherlands won by one run only. तो नीदरलैंड एक रन से ये मैच जीता था, काफ़ी रोमांचक रहा था दोस्तों ये मैच। और देखिए दूसरे मैच की अगर बात की जाए यहाँ पे, तो दूसरी मैच की देखिए नीदरलैंड्स फिर से फर्स्ट बैटिंग कर रहा था और ज़्यादा बड़ा स्कोर अभी भी नहीं हुआ। अगर आपने देखा यहाँ पे ओनली 157 रन नीदरलैंड बना पाई थी, वो भी 49.2 ओवर्स में। तो काफ़ी मैं कहूँगा ख़राब रन रेट चल रहा था उनका, और ऑल आउट भी हो ही गया वैसे 157 रन। तो आयरलैंड की जो बैटिंग है दोस्तों अच्छी है, पॉल स्टर्लिंग, मैकब्रेन, बालब्रिन, then O'Brien को लिया नहीं जा रहा है बट वो भी अच्छे बैट्समैन है। आ, तो इनके लिए बड़ा स्कोर तो था नहीं है। तो देखिए सिर्फ दो विकेट गवा के उन्होंने ये स्कोर कर डाला। तो सिर्फ 43 ओवर्स में मतलब अराउंड सात ओवर और एट विकेट्स इतना रख के उन्होंने बड़े मार्जिन से मैच जीता है दोस्तों, और जो सीरीज है उसको एक एक में बराबरी पे लाया है। तो चलिए थोड़ा सा मुआयना पिछले मैच के स्कोर कार्ड पे करते हैं, जिससे हमें थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा कि कौन सा प्लेयर कैसे फॉर्म में है, क्योंकि पहले मैच का तो मैंने पिछले मैच में दिखाया ही था, बट अभी ये सेकंड मैच का दिखाते तो कि नेदरलैंड ने फर्स्ट बैटिंग किया था 157 पे ऑल आउट हो गए। तो इनकी तरफ से थोड़े बहुत अच्छे जो परफॉर्मेंस आए थे वो उसकी बात कर लेते हैं हम। तो चलिए अब सबसे पहले देखिए यहाँ पे उनके जो माइबर्ग है ओपनर वो नहीं चल पाए थे, बट मैक्स डियोड मैक्स ऑडवर्ड उन्होंने अच्छी बैटिंग की थी दोस्तों, 36 रन लगाए थे। बेन कूपर दोनों मैच में फेल रहे दोस्तों, ज़्यादा कुछ स्कोर नहीं कर पाए। लीडे ने थोड़े बहुत 23 रन बनाए। सीलर जो कप्तान है उन्होंने ग्यारह रन का योगदान दिया। स्कॉट एडवर्ड्स अच्छा खेल रहे थे दोस्तों, सेट भी हो चुके थे बट बाद में आउट हो गए, ज़्यादा देर पर तक वो टिक नहीं पाए। उन्होंने ट्वेंटी रन का योगदान दिया अपनी टीम के लिए। सकीब जुल्फिकार जो कि एक अच्छे ऑलराउंडर है दोस्तों, वो ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए, ट्वेंटी फोर बॉल का सामना तो कर लिया, सिर्फ दो रन बना पाए। बट वैन वैन वीक जो है, वैन बीक, उन्होंने अच्छा एक छोटा पारी खेला दोस्तों, जिसमें 36 बॉल्स में वो 22 रन बनाए और इन दो चार विनिंग्स की इनिंग्स की बदौलत ही 157 का एक थोड़ा बहुत ठीक ठाक ही कहूंगा एक टाइटल एक स्कोर वो क्रिएट कर पाए। तो चलिए बॉलिंग देखते हैं कि आयरलैंड की तरफ से बॉलिंग में कौन चला। तो जैसे कि पिछले मैच के हीरो थे क्रेग यंग, मतलब फर्स्ट मैच में भी इन्होंने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की थी दोस्तों, और जोशुआ लिटल, इन्होंने भी फर्स्ट मैच में दोनों ने तीन तीन विकेट चटकाए थे। और अभी देखिए अगर दूसरी मैच की बात की जाए, दूसरी मैच में भी दोनों ने चार चार विकेट चटकाए। और अगर बॉलिंग देखेंगे तो नाइन ओवर्स में एटीन रन ओनली। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं जो क्रेग यंग का इकोनॉमी भी है काफी जबरदस्त रहा है। 9.2 ओवर्स में सिर्फ 18 रन देकर चार विकेट चटका दिए उन्होंने। जोशुआ लिटल है 10 ओवर में 39, इनका भी इकोनॉमी अच्छा ही है और चार विकेट इन्होंने भी चटकाए थे। मैकर्थी को एक विकेट मिला था दोस्तों और मैकब्रीन को एक विकेट मिला था। तो ऐसे ऑल आउट हो गई थी नेदरलैंड्स की टीम। और अगर बात की जाए आयरलैंड के बैटिंग की, तो विलियम पोर्टफील्ड जो काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, बट दोनों मैच में कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाए दोस्तों, जीरो पर ही आउट हो गए। दूसरी मैच में भी, पहले मैच में भी 10-11 रन से ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाए थे वो, तो फिर से वो फेल्योर उनको मिल ही रहा है दोस्तों, फॉर्म में नज़र नहीं आ रहे। बट जो इनके मेन प्लेयर है, सबसे अच्छे प्लेयर भी मैं कहूँगा, जो गेंदबाजी भी कर सकते हैं, बट गेंदबाजी उनको ज़्यादा दी नहीं जा रही है। इन्होंने 50 लगाए दोस्तों, 52 रन स्कोर किए। और बालब्रिन जो इनके कैप्टन है उन्होंने भी 50 लगाया, थोड़ा ज़्यादा स्लो खेले वो। देखिए 127 बॉल्स में अगर 63 आप बना रहे हो, ठीक है, माना कि ज़रूरत नहीं है, फिर भी आप टीम को थोड़ा सा मुश्किलों में धकेल रहे हो अगर आप इतना स्लो खेल रहे हो तो। क्योंकि अगर स्ट्राइक रेट की बात की जाए तो 49.61, तो 50 का कंसिडर कर लीजिए। वन डे मैच में ओनली 50 का स्ट्राइक रेट रखना थोड़ा बहुत परेशानी का सबब हो सकता है। ठीक है, उनको ज़रूरत नहीं थी दोस्तों इसी वजह से, बट अगर ज़रूरत होती तो बाकी के बैट्समैन पे प्रेशर आ सकता था। इस वजह से मैं कहूँगा कि इनको थोड़ा सा स्ट्राइक रेट में सुधार करने की ज़रूरत थी। तो हैरी टेक्टर ने भी अच्छा तीस रन का पारी खेला दोस्तों, इन्होंने भी अराउंड फिफ्टी के आसपास ही स्ट्राइक रेट रखा था। मतलब इन दोनों ने ठान ही लिया था कि हम विकेट नहीं गंवाएंगे चाहे कितने भी बॉल ले ले, बट फिर भी अच्छा स्कोर रहा। उन्होंने अराउंड 43 44 ओवर्स में जो टारगेट था वो हासिल कर लिया। तो एक अच्छी जीत उन्हें मिली है दोस्तों। अगर बॉलिंग की बात की जाए नीदरलैंड की तरफ से तो कोई भी बॉलर ज़्यादा कमाल नहीं कर पाया, सिर्फ बिग को एक विकेट मिला था और जो है पीटर सीलर जो उनके कप्तान है नीदरलैंड्स के, जो अच्छे एक ऑलराउंडर है, उनको विकेट मिली थी दोस्तों। सिर्फ दो विकेट वो चटका पाए थे। बाकी जो बॉलर्स है जिन्होंने अच्छी मैच पिछले जो मैच में अच्छी गेंदबाजी की थी गुटेन, उनको कोई विकेट नहीं मिल पाया। क्लासन को भी कोई विकेट नहीं मिल पाया दोस्तों। और मैकडॉट जो है वो एक आ, मतलब पार्ट टाइम गेंदबाज है, उनको भी कोई विकेट नहीं मिल पाया। तो इस तरह सिर्फ दो विकेट वो निकाल पाए दोस्तों, इसी वजह से मैच जो है उनके अगेंस्ट हो गया और मैच हारना पड़ा उन्हें। तो चलिए दोस्तों कल के मैच की बात फिर से करते हैं। देखिए हमें कुछ हॉट पिक्स भी दिख गए यहाँ पे, हम किनके साथ जा सकते हैं। अगर देखा जाए तो कुछ हॉट पिक्स भी मिल गए, जैसे कि मैक मैकडॉड मैक्स ऑडवर्ड, इनको हम जरूर शामिल करेंगे दोस्तों टीम में। देन लीडे को शामिल कर सकते हैं, सीलर को तो मैं जरूर शामिल करूंगा, एक अच्छे ऑलराउंडर है दोस्तों। स्कॉट एडवर्ड्स या फिर टकर, दोनों कीपर में से एक कीपर को मैं सिलेक्ट कर सकता हूं। और अगर बॉलिंग की बात की जाए तो मैं क्रेग यंग और जोशुआ लिटल को कहीं पे भी ड्रॉप नहीं कर करने वाला हूं दोस्तों। और अगर बैटिंग देखी जाए आयरलैंड की तरफ से पॉल स्टर्निंग जरूर मेरी तरफ रहेंगे, हर एक टीम में रहेंगे, बालब्रिन रहेंगे दोस्तों, हैरी टेक्टर को भी कहीं पे शामिल कर सकता हूँ। और अगर इनकी तरफ से बॉलिंग की बात की जाए तो दो जो है इनके तरफ से मैं बॉलर शामिल करूंगा, एक पीटर सिलर रहेंगे, दूसरे लॉगन वैन बीक, इनको भी मैं ज़रूर शामिल कर लूंगा दोस्तों। तो ये मेरे हॉट पिक्स रहे इस मैच के लिए। तो चलिए पिच की बात करते हैं, पिच रिपोर्ट देख लेते हैं। पिच रिपोर्ट में कुछ ज़्यादा है नहीं दोस्तों, पिछले दोनों मैचेस जो है लो स्कोरिंग मैचेस रहे थे। अगर आपको स्कोर करना है दोस्तों तो फिर आपको रुकना पड़ेगा और फिर रन स्कोर करने पड़ेगा, मतलब सेटल होके ही रन करोगे तो रन स्कोर हो सकते हैं। पिच थोड़े से स्लो चल रहे हैं दोस्तों, न्यूट्रल पिच है, बैटिंग बॉलिंग दोनों के लिए ज़्यादा फायदेमंद नहीं है, दोनों के लिए एवरेज पिच रहेगा दोस्तों। बट अगर बात की जाए स्कोर की तो अराउंड 240 250 भी स्कोर बन जाता है, तो एक अच्छा स्कोर माना जाएगा दोस्तों डिफेंड करने के लिए। तो चलिए अभी आगे चलते हैं और Playing 11 की बात करते हैं। सबसे पहले चलते हैं नेदरलैंड्स की तरफ। तो दोस्तों कोई चेंज मैं देख नहीं रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि पिछली मैच तो जीते थे, नेक्स्ट ये जो फर्स्ट मैच जीते थे, सेकंड मैच में हार का सामना करना पड़ा। बट दोस्तों अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, क्योंकि बहुत आसानी से उन्होंने जीतने भी नहीं दिया था और हारे भी नहीं थे, तो अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा है। तो मेरे ख्याल से चेंजेस कोई ज़्यादा होंगे नहीं। आ, फिर भी बेन कूपर की जगह किसी एक को शामिल किया जा सकता है, बट कूपर एक अच्छे प्लेयर है दोस्तों। वन डाउन पोजीशन ऐसे ही किसी को भी नहीं मिलता है, वन डाउन आ रहे हैं मतलब काफ़ी अच्छे प्लेयर ज़रूर है वो। मैक्स रोडवर्ड रहेंगे दोस्तों, स्टीफन माइगर माइबर्ग जो है उनको ज़रूर शामिल किया जाएगा। पिछले मैच में ज़्यादा अच्छा कुछ कर नहीं पाए थे, बट अच्छे प्लेयर है दोस्तों। बेन कूपर रहेंगे, जो थोड़ा सा उनका बैट बल्ला नहीं चल रहा है, बट मेरे ख्याल से कल वो कर सकते हैं कुछ कमाल। पीटर सिलर जो कप्तान है दोस्तों, अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर है, जरूर इनको हम शामिल करेंगे। बैस डी लीडे अच्छे बैट्समैन है, इनको भी शामिल करना बनता है दोस्तों। स्कॉट एवर्ट एडवर्ड जो है कीपर है, इनके अच्छे बैटिंग, मतलब बड़ी पारी तो नहीं खेले, बट दोनों मैचेस में डबल डिजिट स्कोर कर पाए ये। तो लॉन्ग लोगान वैन बीक अच्छे बॉलर है दोस्तों, जरूरत पड़ने पे थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर सकते हैं। साकिब जुल्फिकार जो है अच्छे ऑलराउंडर है। आगे ब्रेंडन ग्लोवर रहेंगे दोस्तों, टीम वैन डर गुटेन रहेंगे, इन्होंने पिछले मैच फर्स्ट मैच में बहुत अच्छा गेंदबाजी किया था। और फ्रेड क्लासेन ये रहेगी दोस्तों नीदरलैंड की तरफ से Playing 11। अभी आयरलैंड, मेरे ख्याल से आयरलैंड टीम को कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। जो एक टीम है दोस्तों, एक प्रॉपर टीम नजर आ रही है और अच्छी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रही है, ठीक है। अनलकी रहे फर्स्ट मैच में, एक रन से हार मिली, बट सेकंड मैच में उसका उन्होंने भरपाई कर दिया दोस्तों और अच्छी गेंदबाजी भी की, अच्छी बल्लेबाजी भी की। तो आयरलैंड की तरफ से रहेंगे दोस्तों पॉल स्टर्लिंग रहेंगे, विलियम पोर्टफील्ड को भी मेरे ख्याल से और एक चांस बन जाएगा। आ, हो सकता है दोस्तों कि एक चेंज हो सकता है, केविन ओब्रायन को शामिल किया जाए। आ, उनको शामिल क्यों नहीं किया जा रहा दोस्तों, इसका जानकारी मेरे पास है नहीं, पर मैं भी बड़े प्लेयर है दोस्तों, थोड़ा एज भी ज़्यादा हो गया है उनका और हो सकता है कि फिटनेस की कोई दिक्कत हो, तो इस वजह से उनको शामिल नहीं किया जा रहा होगा। तो हो सकता है दोस्तों कल उनको शामिल किया जाए, तो एक किसी चेंज मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि विलियम पोर्टफील्ड या फिर आ, जो हैरी टेक्टर है इनकी जगह हम केविन ओब्रायन को खेलते हुए देख सकते हैं, बट ये एक संभावना है दोस्तों, कंफर्म नहीं है। तो पॉल स्टर्लिंग रहेंगे दोस्तों, विलियम पोर्टफील्ड मेरे ख्याल से रहेंगे, एंड्रू बालब्रिन जरूर उनके कप्तान है, पिछले मैच में अच्छी बैटिंग भी की थी, 50 लगाया था दोस्तों, वो जरूर रहेंगे। हैरी टेक्टर, जॉर्ज डोकरेल, तो हैरी टेक्टर की जगह हम देख सकते हैं कि अगर पॉसिबल हुआ तो केविन ओब्रायन आ सकते हैं। जॉर्ज डोकरेल जरूर रहेंगे दोस्तों, लॉरेन टकर रहेंगे, सिमी सिंह अच्छी ऑलराउंडर है, उनको भी जरूर शामिल किया जाएगा। मैकब्रीन भी एक अच्छा ऑलराउंडर है दोस्तों, दोनों को शामिल किया जाएगा। बैक मैकर्थी रहेंगे, जोशुआ लिटल और क्रेग यंग, ये तो गजब डारे है दोस्तों। दोनों मैच में दोनों ने सात सात विकेट चटकाए दो मैचेस में। फर्स्ट मैच में दोनों ने तीन तीन विकेट चटकाए, सेकंड मैच में दोनों ने चार चार विकेट चटकाए। तो जो जोशुआ लिटल और क्रेग यंग है दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और हमारे लिए किसी एक टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन भी जरूर बन सकते हैं। भले एक बॉलर है दोस्तों, बट तीन तीन चार चार विकेट ले रहे हैं तो आप उन पर दाव भी लगा सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको ड्रीम इलेवन की जो मेरी फैंटेसी टीम सजेशंस है वो आपको मैं दिखा रहा हूँ, जो कि आपके लिए आ, बहुत अच्छे साबित हो सकते हैं दोस्तों, कुछ ना कुछ विनिंग जरूर करा सकते हैं। तो मैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे स्विच कर रहा हूँ दोस्तों अभी। आ, तो ड्रीम इलेवन का ऐप ओपन हो रहा है दोस्तों। जैसे कि आपको पता है ये टीम आप किसी भी और एप्लीकेशन में भी यूज़ कर सकते हैं, बट जहाँ ज़्यादा कंस्ट्रेंट होते हैं दोस्तों ये है ड्रीम इलेवन पे, तो इसी वजह से मैं ड्रीम इलेवन की दिखा देता हूँ, मतलब ये टीम आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल का मैच जो है मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों एक बात बता दूँ आपको कि अगर आ, मैं हर बार जो रिक्वेस्ट करता हूँ फिर से कर रहा हूँ दोस्तों, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, ताकि मेरे जो प्रेडिक्शंस के वीडियो है आप तक पहुंचते रहे। मैं और भी वीडियोस डालते रहता हूँ दोस्तों, जैसे ही कोई ब्रेकिंग न्यूज़ वगैरह आती है आप तक पहुँचाने का काम मैं करता रहता हूँ। तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, हमें थाउजेंड सब्सक्राइबर का टारगेट जल्दी कंप्लीट करना है दोस्तों। तो ठीक है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरे वीडियोस आप मिस ना करें। क्योंकि अभी देखिए दोस्तों अच्छे खासे मैचेस चल रहे हैं। आप देख सकते हैं कि जिम्बाब्वे साउथ अफ्रीका ए का अभी टेस्ट भी चालू होने वाला है। टेस्ट का आ, मैं कंफर्म नहीं हूँ दोस्तों कि कौन सी Playing 11 होगी, शायद से मैं इस पर वीडियो ना बनाऊं, बट दोस्तों बाकी आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे वीडियोस मिल रहे हैं आपको। E C S T ten K L के भी मिल रहे हैं, then Dhaka T twenty league चल रहा है जो काफ़ी अच्छे मैचेस जा रहा है, उसके भी हम प्रेडिक्शंस के वीडियो डाल रहे हैं दोस्तों, तो ज़रूर आप वो भी ट्राई कर सकते हैं, वहाँ पे भी थोड़ा बहुत अपना लक आजमा सकते हैं दोस्तों। तो चलिए अभी बात करें इस मैच की जो नीदरलैंड्स वर्सेस आयरलैंड के बीच खेला जाएगा। वनडे मैच है दोस्तों, फिर से एक बार बता दूँ, इसको ओपन कर लेना है दोस्तों। और जैसे कि पता है आपको टीम क्रिएट करना है, क्रिएट टीम पे क्लिक कर लूंगा। आपको पता ही है दोस्तों wicket keeper, batsman, allrounder, bowlers का एक अच्छा कॉम्बिनेशन हमें क्रिएट करना होगा जो कि हमारे लिए विनिंग कॉम्बिनेशन साबित हो सके, कुछ ना कुछ अच्छा विनिंग जरूर करा के दे सके। दोस्तों मैं कभी ये नहीं कहता हूँ आपको कि 5 लाख जीतोगे, 10 लाख जीतोगे, ऐसा नहीं होता दोस्तों। अगर ऐसे हो जाता तो सबकी सब जीत जाते दोस्तों, पॉसिबल ही नहीं है कि सब जीते। तो इसी वजह से दोस्तों जो भी टीम्स होती है थोड़ा बहुत चेंजेस आप ज़रूर कर सकते हैं। और मैं इतना ही कहूँगा दोस्तों, स्मॉल लीग ज़्यादा खेल सकते हो आप, स्मॉल लीग ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ग्रैंड लीग में बहुत पैसा कभी कभार ही मिलता है दोस्तों, बहुत टाइम आपको ग्रैंड लीग में ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। Small league is a better option दोस्तों, मेरा तो यही मानना है। बाकी मैं जो टीम्स देता हूँ दोस्तों, आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों पे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, जिको क्योंकि दोस्तों एनालिसिस करके जो प्लेयर सिलेक्ट करते हैं हम, वो ऑफकोर्स बेटर परफॉर्म करते ही है। तो इसी वजह से दोस्तों आप कहीं पे भी ट्राई कर सकते हैं, बट मेरा प्रेफरेंस थोड़ा ज़्यादा स्मॉल लीग को होता है और मैं ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करता हूँ ग्रैंड लीग्स पे, क्योंकि कुछ लोग सपने दिखाते हैं कि आप 1 लाख जीतोगे, 2 लाख, ये नहीं है दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको बहुत कुछ तो हटके करना होगा तभी आप ग्रैंड लीग में ज़्यादा अच्छा इनकम करा सकते हो दोस्तों। तो चलिए वापस आते हैं इस वीडियो पे और बात करते हैं। तो सबसे पहले विकेट कीपर की बात करते हैं। मैं टकर को सिलेक्ट कर रहा हूं दोस्तों यहाँ पे, जो कि आयरलैंड के विकेट कीपर है। एडवर्ड्स भी एक अच्छे प्लेयर है दोस्तों, बट मैं अभी उनके साथ नहीं जाऊंगा। चलिए बैट्समैन में आते हैं पॉल स्टर्लिंग और बालब्रिन और मैक ऑडवर्ड, इन तीनों को मैं हर एक टीम में सिलेक्ट करूंगा दोस्तों। और आपको ये भी सलाह दूंगा कि आप इनको कहीं पे भी ड्रॉप ना करें। तीनों के तीनों जो प्लेयर है दोस्तों मैच विनिंग प्लेयर है, कभी भी कुछ भी कर सकते। पॉल स्टर्लिंग तो देखिए आप पिछले दोनों मैच में आप सेंचुरीज लगाई है दोस्तों, दोनों मैच में अच्छे पॉइंट्स दिए, तो इनको तो आपको कहीं पे भी ड्रॉप करना नहीं। बालब्रिन तो कप्तान है दोस्तों आयरलैंड के, जरूर खेलेंगे और अच्छा भी खेलेंगे। मैक ऑडवर्ड भी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, भले ही पिछले मैच में ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं कर पाए, 36-37 रन बनाए थे, फिर भी दोस्तों अच्छे प्लेयर है, जरूर अच्छा बैटिंग कर सकते हैं। तो मैं अभी सिर्फ 3 बैट्समैन के साथ जाऊंगा दोस्तों। ऑलराउंडर पे चलते पीटर सिलर जो नीदरलैंड के कप्तान है, इनको जरूर मैं सिलेक्ट करूंगा। इस बार मैं इस टीम में डॉकरेल के साथ नहीं जा रहा हूँ, मैकब्रीन को मैं शामिल कर लूंगा दोस्तों और सिमी सिंह, ये 3 अच्छे ऑलराउंडर मैं शामिल करूंगा दोस्तों, क्योंकि थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि कल बॉलिंग को भी ज़्यादा साथ दे सकती है पिच, तो इसी वजह से मैं 4 बॉलर इस टीम में ले रहा हूं दोस्तों, जो होंगे गुटेन, उसके बाद क्रेग यंग और जो लिटल है दोस्तों, इनको आपको ड्रॉप नहीं करना है कहीं पे भी, क्योंकि दोनों का पिछले दोनों मैचेस में परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ा रहा है दोस्तों। और जो बिक है इनको मैं शामिल कर लूंगा। तो चार गेंदबाज मैं ले रहा हूँ, इसमें से देखिए दो गेंदबाज जो है जो कुटेन हुए और बिक हुए, ये दोनों आ रहे हैं नेदरलैंड से, और क्रेग यंग एंड दूसरे जो गेंदबाज है लिटल, ये आ रहे हैं आयरलैंड से। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा झुकता हुआ दिख रहा है टीम आयरलैंड की तरफ। सात प्लेयर आयरलैंड के हो गए, चार प्लेयर नेदरलैंड के हो गए दोस्तों। बट फिर भी मेरे ख्याल से काफ़ी संतुलित कॉम्बिनेशन हम क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि नेदरलैंड का वैसे भी बैटिंग ज़्यादा अच्छा खेल नहीं रहा है दोस्तों, और हम किसी और टीम में ज़रूर ट्राई करने ही वाले हैं वो। तो देखिए दोस्तों, वैन डर गुटेन को मैंने लिया है, देन क्रेग यंग और यल वैन बिक को लिया है, और जोशा लिटल, ये चार गेंदबाज ले लिया मैंने। मैं आपको कंटिन्यू करता हूँ दोस्तों। Captain vice captain, captain vice captain के लिए देखिए दोस्तों मेरे पास सबसे अच्छे अच्छे जो ऑप्शन है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले पॉल स्टर्लिंग ऑप्शन आते हैं, देन बालब्रिन आते हैं, देन आते हैं पीटर सिलर और सिमी सिंह। ये चार अच्छे ऑप्शन आप जरूर ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। मैकब्रिन को भी चाहे तो आप ट्राई कर सकते हैं, बट मैं नहीं जा रहा हूँ इस इस टीम के लिए एटलीस्ट उनके साथ दोस्तों। तो ये चार ऑप्शन जो है इस टीम के लिए मैं आपके लिए दे रहा हूँ। तो सबसे पहले आते हैं मेरे ख्याल से पीटर सिलर, पॉल स्टर्लिंग और पीटर सिलर। ये हो सकते हैं हमारे कप्तान वाइस कप्तान, या फिर आप उल्टा ट्राई कर सकते हैं पीटर सिलर जो कि ऑलराउंडर है, बैटिंग भी अच्छी करते हैं, बॉलिंग भी अच्छी करते हैं, इनको भी ट्राई कर सकते हैं। पॉल स्टर्लिंग भी गेंदबाजी कर लेते हैं दोस्तों, जरूरत पड़ने पर वो भी बॉलिंग कर सकते हैं। तो देखिए ये दोनों कॉम्बिनेशन आप जरूर ट्राई कर सकते हैं और ये हम बहुत अच्छे कॉम्बिनेशन साबित होंगे दोस्तों मेरे ख्याल से। तो सेव कर लेते हैं इस टीम को और दूसरा कॉम्बिनेशन क्रिएट करते हैं। अभी दूसरे कॉम्बिनेशन में देखिए दोस्तों यहाँ पे क्रिएट टीम करूंगा मैं वापस। आ, इस भी इस कॉम्बिनेशन में एडवर्ड्स को ले लूंगा दोस्तों। एडवर्ड्स ज़्यादा बड़ा पारी नहीं खेल पाए दोस्तों, बट देखिए पिछले दोनों मैचेस में उन्होंने 11 और 30 पॉइंट्स तो ठीक ठाक ही दिए। तो इसमें थोड़े बहुत चेंजेस जो करने हैं, मैं फर्स्ट चेंज कर रहा हूँ कि एडवर्ड्स को मैं शामिल कर रहा हूँ टकर की जगह पे। और बैट्समैन में चलिए जैसे मैंने बोला इन तीनों को मैं ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ किसी भी टीम में, इन तीनों को जरूर रखेंगे दोस्तों। तीन ही बैट्समैन के साथ फिर से मैं जा रहा हूँ। देन पीटर सिलर, मैकब्रीन और सिमी सिंह, इन तीनों को भी मैं जरूर रख रहा हूँ दोस्तों। और चौथे जो है डॉकरेल को मैं शामिल कर लूंगा एज अ ऑलराउंडर। तो ये चार आ जाएंगे दोस्तों मेरे ऑलराउंडर। देखिए पिछले मैं पिछले इसमें मैंने तीन ऑलराउंडर और चार गेंदबाज लिए थे, अभी मैं चार ऑलराउंडर ले रहा हूँ, तीन गेंदबाज लूंगा। क्योंकि देखिए दोस्तों जो ये ऑलराउंडर है इसमें से पीटर सिलर तो ऊपर ही और मैकब्रीन ये ज़्यादा ऊपर खेलते हैं। सिमी सिंह गेंदबाजी भी अच्छा कर रहे हैं, बल्लेबाजी भी अच्छा कर रहे हैं दोस्तों, जरूरत पड़ने पे दोनों जगह काम आ सकते हैं। देखिए आप अगर पहले मैच के पॉइंट्स देखें तो 102 पॉइंट्स दिए थे, भले पिछले मैच में ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं कर पाए क्योंकि उनको चांस ही नहीं मिला दोस्तों, ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो ठीक है दोस्तों, चार ऑलराउंडर मैं ले रहा हूँ। अभी देखिए गेंदबाजी में जैसे मैंने आपको बोला क्रेग यंग और जो लिटल है इनको ड्रॉप मत कीजिए।
ज़्यादा रिस्क हो जाएगा दोस्तों। आप और किसी को भी ट्राई करना कर सकते हैं, बट इन दोनों को ड्रॉप मत कीजिए, रिस्क मत लीजिए। तो और एक जो है गुटेन को मैं शामिल कर लूँगा यहाँ पे, ये भी गेंदबाजी के साथ बल्लेबाजी भी कर सकते हैं दोस्तों, तो इनको शामिल कर लूँगा। देखिए चलिए मैं कंटिन्यू करता हूँ। और इस टीम के लिए फिर से आप चाहे तो पॉल स्टर्लिंग, पीटर सिलर पे भी जा सकते हैं। आप कप्तान वाइस कप्तान ज़्यादा चेंज ना करें तो भी चलेगा दोस्तों कल के मैच में, क्योंकि हमें प्लेयर्स से ज़्यादा प्रॉफिट और लॉस होने वाला है। तो ठीक है दोस्तों, इसके लिए बट मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सजेशन रहेंगे, आप बालबरीन पे दाव लगा सकते हैं और मैक ऑडवर्ड पे दाव लगा सकते हैं। ये हो सकते हैं आपके लिए कप्तान वाइस कप्तान, जो दोनों बल्लेबाज है दोस्तों और दोनों अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। मैक ऑडवर्ड जो ज़्यादा बड़े स्कोर नहीं किए है दोस्तों, बट कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस वो भी करते हुए नजर आ रहे हैं। या फिर आप चाहे तो वाइस कैप्टन के लिए किसी बॉलर पे दाव लगा सकते हैं, जो आपके लिए हो सकते हैं क्रेग यंग या फिर जोशुआ लिटल। तो दोनों में से एक पे दाव लगा सकते हैं दोस्तों आप। तो मैं जोशुआ लिटल पे दाव लगाता हूँ, यहाँ पे सेव कर देता हूँ टीम को। तो दोस्तों शायद से मैंने आपको पहला टीम प्रीव्यू नहीं कराया, दूसरा टीम भी प्रीव्यू नहीं कराया, तो चलिए प्रीव्यू कर लेते हैं टीम को। ये जो है दोस्तों फर्स्ट टीम है जिसमें टकर को मैंने शामिल किया था as a wicket keeper, then Paul Stirling as a कप्तान भी वाइस कप्तान रखे हैं मैंने, और एज ए बैट्समैन बालब्रिन है दोस्तों, मैक ओडवर्ड है। तीन ऑलराउंडर मैंने शामिल किए थे, पीटर सिलर, देन मैकब्रीन और सिमी सिंह। तीन ऑलराउंडर लिए और चार गेंदबाज के साथ गया हूँ दोस्तों, वैंडर गुटेन, क्रेग यंग, बिग को मैंने शामिल किया और जोशुआ लिटल। ये चार गेंदबाज मेरे रहे दोस्तों फर्स्ट टीम में। देखिए दूसरी टीम का भी प्रीव्यू करा रहा हूँ मैं। अभी यहाँ पे चेंजेस क्या क्या है, यहाँ पे आ गए टकर की जगह मेरी तरफ एडवर्ड्स, जोशुआ लिटल, वेंडर गुटेन सेम ही है, यहाँ पे आ गए डॉकरेल। तो ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, मिनिमम चेंजेस करेंगे तो भी अच्छा रहेगा, क्योंकि जो भी प्लेयर से परफॉर्म करने वाले प्लेयर है दोस्तों। तो ये दोनों मैंने चेंज किए, बाद में तीनों के तीनों सेम रहे दोस्तों। आ, ये तीन भी मेरे पास पहले से शामिल थे और गेंदबाजों में मैंने कोई चेंज नहीं किया, सिर्फ एक गेंदबाज कम कर दिया। तो देखिए दोस्तों कप्तान यहाँ पे गए हम बालब्रिन के साथ और वाइस कप्तान गए हम जोशुआ लिटल के साथ, या फिर आप ट्राई कर सकते हैं मैक ओडवर्ड को या फिर पॉल स्टर्लिंग को भी आप जरूर ट्राई कर सकते हैं वाइस कप्तान के लिए। कप्तान चेंज कर दीजिए तो यहाँ पे वाइस कप्तान पॉल स्टर्लिंग आ सकते हैं, पीटर सिलर आ सकते हैं। वाइस कप्तान आप अपने हिसाब से ट्राई भी कर सकते हैं दोस्तों। मैं जोशुआ लिटल पे गया क्योंकि उनका परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर रहा है दोस्तों। तो चलिए दूसरी टीम बन गई और एक टीम हमें क्रिएट करना है दोस्तों, जो थर्ड टीम होगा, जो लास्ट टीम मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे भी मैं जो फिर से टक्कर के साथ जाऊंगा दोस्तों। अभी एडवर्ड सिर्फ एक ही टीम में ट्राई कीजिए, ज़्यादा उनको कहीं पे ट्राई करने की ज़रूरत है नहीं। पॉल स्टर्लिंग, बालब्रिन और मैक ऑडवर्ड इनको ज़रूर शामिल कर लूँगा। अभी देखिए यहाँ पे मैं पोर्टफील्ड को शामिल कर रहा हूँ। हो सकता है दोस्तों पोर्टफील्ड कल ना खेले क्योंकि इनका प्रदर्शन अच्छा नहीं है। थोड़ा सा थर्ड जो मैच होती है दोस्तों, थर्ड टीम होती है, उसमें मैं ज़रूर आपको बताता हूँ, तुक्के लगाता हूँ। जो अच्छे प्लेयर है बट फॉर्म में नहीं है, जो कि कम लोग सिलेक्ट करते हैं, तो इसके वजह से अगर वो खेलते हैं ना दोस्तों, ऐसे नहीं कि किसी को भी उठा के डाल दिया। पोर्टफील्ड आप अगर उनका इंटरनेशनल रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों तो बहुत अच्छे प्लेयर है। पॉल स्टर्लिंग और विलियम पोर्टफील्ड का जो ओपनिंग पेयर है आयरलैंड क्रिकेट के इतिहास में सबसे अच्छा ओपनिंग पेयर है दोस्तों, तो मेरे ख्याल से उनको हम भी चांस दे सकते हैं। अगर कल उनको चांस मिल जाए तो हमसे भी चांस मिलना चाहिए दोस्तों, उन पे हम थोड़ा सा दाव लगा सकते हैं। तो ये हो जाएंगे चौथे के बल्लेबाज दोस्तों। अगर पोर्टफील्ड नहीं खेलते हैं तो आप माइबर्ग्स के साथ जा सकते हैं, इनके साथ भी आप जा सकते हैं। अगर पोर्टफील्ड नहीं खेलते हैं तो इनको ट्राई कर सकते हैं। ये भी ज़्यादा बेटर परफॉर्म नहीं कर रहे हैं दोस्तों, बट ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों। पिछले सीरीज में दो आप सेंचुरीज लगाई थी इन्होंने, तो इनके साथ आप जा सकते हैं। अभी चार बैट्समैन मैं ले रहा हूँ, जो मेरे तीनों ऑलराउंडर है, सिमी सिंह, देन मैकब्रीन और पीटर सिलर, इन तीनों को मैं फिर से रखूंगा दोस्तों। और एक अगर यहाँ पे कुछ चेंज होता है और आपको ज़रूरत है चेंज करने की तो आप जाइए जुल्फिकार के साथ, इनको भी आप ट्राई कर सकते हैं दोस्तों, इनको भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको रन टाइम चेंजेस करने हैं, अगर आप रन टाइम चेंजेस करना चाहते हैं दोस्तों तो टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर फिर भी नहीं ज्वाइन होना चाहते और रन टाइम चेंजेस करना चाहते हैं ज़रूरत पड़ने पर, तो मैं आपको ऑप्शंस भी यहाँ पे दे के रख रहा हूँ। तो जुल्फिकार को आप ज़रूर शामिल कर सकते हैं ज़रूरत पड़ी तो। अगर कोई नहीं खेलता है तो उनको भी शामिल कर सकते हैं। तो चलिए तीन गेंदबाज मुझे फिर से शामिल करना है, जिसमें से दोनों को तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इन दोनों को मैं शामिल करने ही वाला हूँ। बट देखिए, क्योंकि अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आयरलैंड के सेवन प्लेयर्स फिर से हो गए, नेदरलैंड के दो प्लेयर लेने पड़ेंगे, तो इन दोनों में से एक को आपको बिठाना पड़ेगा या फिर थोड़ा बहुत चेंजेस आपको कहीं पे करना पड़ेगा दोस्तों। तो मेरे ख्याल से मैं इन दोनों को बिठाने के रिस्क लेने से अच्छा यहाँ पे कुछ चेंज कर लूँ। तो आइए चलते हैं विलियम पोर्टफील्ड या फिर चलिए टकर की जगह मैं एडवर्ड्स को शामिल कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। बहुत दोनों ने भी कुछ बहुत फाड़ परफॉर्मेंस किया नहीं है। अगर टकर का देखा जाए तो फोर्टी और थर्टी पॉइंट्स दिए दो मैच में, और अगर एडवर्ड्स का देखा जाए तो एडवर्ड्स ने थर्टी और इलेवन पॉइंट्स दिए, तो एडवर्ड्स भी अच्छे बैट्समैन है दोस्तों, बट टकर थोड़ा ज़्यादा बेटर खेल रहे हैं। बट जैसे कि आपको दिखाया मैंने, हमें सेवन प्लेयर्स का इशू हो रहा है और मैं कहीं भी लिटल और क्रेग यंग को ड्रॉप नहीं करना चाहता, क्योंकि इन्होंने फिर से वैसा ही परफॉर्म कर दिया दोस्तों, और हमारे पास नहीं है तो ये हमें पक्का मैच हरा देंगे दोस्तों, क्योंकि तीन विकेट चार विकेट लेने वाला गेंदबाज हमारे पास नहीं है तो चांसेस लो हो जाते हैं दोस्तों, क्योंकि सामने वाले के पास अगर है हमारे पास नहीं है तो चांसेस बहुत लो हो जाते हैं। तो इस टीम में तीसरे जो गेंदबाज आएंगे दोस्तों मेरे लिए आ, आप जा सकते हैं इधर बिग लोअर पे, इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है दोस्तों। बोसवेन को शामिल नहीं किया जा रहा है, क्लासन को शामिल किया रहा है, बट कुछ अच्छा परफॉर्मेंस उससे भी नहीं है। बट बिग जो है कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं दोस्तों, इनको हम शामिल कर लेंगे। तो गेंदबाजों में अगर आपने देखा होगा मैंने ज़्यादा कुछ चेंजेस किए नहीं है, एक मैकर्थी भी मैंने कहीं शामिल किए नहीं है दोस्तों। बट अगर इन तीनों में से कोई नहीं खेलता है, सपोज क्रेग यंग, बिग और लिटल में से कोई नहीं खेलता है, और आपको अगर चाहिए कि किसी को रिप्लेस करे तो ये दो प्लेयर है आपके लिए, इस टीम के लिए ओनली। बाकी तो वेंडर गुटन मैंने दूसरी जगह लिया ही है। अगर आपको चाहिए रन टाइम चेंजेस के लिए तो आप यहाँ पे फिर से ट्राई कर सकते हैं, मैकर्थी ट्राई कर सकते हैं दोस्तों, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है पर थोड़ा सा आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, ज़्यादा अच्छी गेंदबाजी उनसे ना हो पा रही है। और वेंडर गुटन तो अच्छे प्लेयर है ही दोस्तों, फॉर्म में भी है, तो इन दोनों में से आप किसी एक को शामिल कर सकते हैं अगर कोई चेंजेस रिक्वायर्ड है तो। तो ठीक है, ये भी मैंने आपको सब्सटीट्यूट भी दिखा दी ऐसे मान लीजिए दोस्तों। तो ये बन गई तीसरी टीम। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं कप्तान वाइस कप्तान। अभी कप्तान वाइस कप्तान में मैं यहाँ पे तीसरी टीम में थोड़ा सा आप चाहिए तो कर सकते हैं दोस्तों, इन दोनों के साथ भी जा सकते हैं, जो कि लिटल और क्रेग यंग आपके लिए कप्तान वाइस कप्तान बन सकते हैं। तो अगर आप ऐसे थोड़ा सा रिस्क ले ले जो कि फायदेमंद भी हो सकता है दोस्तों, रिस्क तो रिस्क होता है। तो क्रेग यंग और जोश लिटल दोनों जो गेंदबाज है दोस्तों, उनको मैंने कप्तान वाइस कप्तान बना दिया है। पिछले मैचेस के दम पे बना रहा हूँ दोस्तों, दोनों ने सात सात विकेट चटकाए, आपने देखा ही जैसे मैंने आपको दिखा दिया। तो यहाँ पे जो चेंजेस है दोस्तों, देखिए एडवर्ड्स को मैंने शामिल किया है, यहाँ पे मेरे लिए विलियम पोर्टफील्ड शामिल हो रहे हैं। दोनों थोड़ा सा रिस्की डिसीजन है दोस्तों, बट थर्ड टीम है, इसमें मैं रिस्क लेता हूँ। फर्स्ट दो टीम मेरी बहुत अच्छी सेफ टीम्स होती है दोस्तों, जो कि of course small league grand league दोनों में ज़्यादा काम आती है। थर्ड टीम जो है दोस्तों स्पेशली ग्रैंड लीग के लिए मैं देता हूँ आपके लिए। ग्रैंड लीग में अगर अच्छा करना चाहते हैं विनिंग तो थर्ड टीम जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि थर्ड टीम में मैं जो है थोड़े चेंजेस देता हूँ, थोड़े रिस्की चेंजेस देता हूँ। और जो रिस्की मतलब ऐसे ही रिस्की नहीं होते दोस्तों, जो अच्छे प्लेयर है बट थोड़ा अंडररेटेड चल रहा है उनको हम ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, जो कि कल हमारे लिए परफॉर्म कर सके। तो दोस्तों क्या होता है ना, क्योंकि इनको ज़्यादा परसेंट लोग लेते नहीं है, और अगर इनमें से कोई ट्रिक क्लिक कर जाए तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होता है दोस्तों, बट रिस्क होता है जैसे मैं हर बार बताता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, ये दो चेंजेस मैंने यहाँ पे किए हैं, बाकी तो सारे अराउंड सेम ही है। बाकी ज़्यादा मैं चेंजेस करता नहीं हूँ, आपको हर बार का पता ही है, ज़्यादा चेंजेस मैं करता नहीं हूँ दोस्तों। तो कप्तान वाइस कप्तान के लिए मैं जोशुआ लिटल और क्रेग यंग, जो कि बहुत ज़्यादा रिस्की है, इन पे गया हूँ। अगर आप इनको नहीं ट्राई करना चाहिए दोस्तों, चाहते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, तो दूसरे भी सजेशन ज़रूर हम देंगे। अब इनमें से क्रेग यंग को वाइस कप्तान रख सकते हैं और आप पीटर सिलर के साथ कप्तान के लिए जा सकते हैं। सेव कर लेता हूँ दोस्तों टीम, और ये बन जाएगी मेरी तीसरी टीम। फिर से बताता रहा हूँ आपको, जिसमें सिर्फ कप्तान वाइस कैप्टन मैंने चेंज कर दिया। मैं एक बॉलर को वाइस कप्तान रख ही रहा हूँ और पीटर सिलर जो कि एक अच्छे ऑलराउंडर गेंदबाज भी है, बल्लेबाज भी है, तो इनको मैं कप्तान बना रहा हूँ दोस्तों। तो ये हो गई थर्ड टीम। आई होप तीनों की तीनों टीम बहुत अच्छी करने वाली है दोस्तों। आ, अच्छा कुछ ना कुछ विनिंग आपके लिए ज़रूर करने वाली है। अगर आप मल्टीपल कॉन्टेस्ट खेल रहे हो, तीन से ज़्यादा टीम्स लगा रहे हो दोस्तों, तो थोड़ा बहुत और भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि तीन से ज़्यादा अगर टीम लगा रहे हो, अपनी ये तीन टीम लगा दी और आप चाहते हो कि और भी कुछ ट्राई करें, तो किस किस को आप थोड़ा सा तुक्का में ट्राई कर सकते हो। अगर ओब्रियान खेलते हैं ना दोस्तों, ओब्रियान को ट्राई कर लीजिए।
माइबर्ग है जिनको आप जरूर ट्राई कर सकते हैं, बेन कूपर इनको भी ट्राई कीजिए। हेक्टर नहीं दोस्तों, हेक्टर पे मैं ज़्यादा भरोसा नहीं करूंगा। बेन कूपर एक अच्छे प्लेयर है दोस्तों, बट आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं। माइबर्ग ज़्यादा बड़ी इनिंग्स नहीं खेल रहे, थोड़ा सा स्टार्ट मिल रहा है उनको, बट ज़्यादा रन्स नहीं स्कोर कर पा रहे, तो इनके साथ भी आप थोड़ा सा ट्राई कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बोला जुल्फिकार, इनके साथ आप जा सकते हैं दोस्तों, किसी एक टीम में कप्तान भी बना सकते हैं उनको, अच्छे प्लेयर है दोस्तों। और जो है मैकर्थी, ये सबसे अच्छे एक्सपीरियंस प्लेयर है, इनको भी आप किसी एक टीम में ट्राई जरूर कर सकते हैं। बाकी ज़्यादा चेंजेस मत कीजिए दोस्तों, ज़्यादा बड़ा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये तीनों टीम मैंने आपको दिखा दी, फिर से एक बार सिर्फ प्रीव्यू करा रहा हूँ। ये फर्स्ट टीम हो गया जिसमें हमने कप्तान सिलर और वाइस कप्तान स्टर्लिंग को लिया। ये सेकंड टीम हो रहा है दोस्तों जिसमें हमने कप्तान बनाया बालब्रिन और वाइस कप्तान लिटल को बनाया। तीसरा टीम हो गया दोस्तों जिसमें मैंने फिर से पीटर सिलर पे ज्यादा भरोसा रखा है और क्रेग यंग को वाइस कप्तान बनाया। तो इस टीम में हम थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। और चलिए आप कप्तान बना दीजिए पॉल स्टर्लिंग को, वाइस कप्तान सिलर को, क्योंकि थर्ड टीम में हमने वैसे भी पी सिलर को कप्तान बनाया। तो ये तीन टीम्स बन जाएंगी दोस्तों। आई होप दोस्तों मेरा एनालिसिस, प्रेडिक्शंस और जो टीम्स में दिखा रहा हूँ आपको वो आपके लिए कुछ ना कुछ अच्छा करे। आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों तो प्लीज़, इतनी मेहनत करता हूँ दोस्तों, एक लाइक तो बनता है, प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, अपने साथ के लोगों तक भी आप पहुंचा सकते हैं दोस्तों, वीडियो को शेयर ज़रूर कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने बोला दोस्तों, प्लीज़ अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूले, ताकि ऐसे ही अच्छे अच्छे प्रेडिक्शंस के वीडियो आप तक पहुंचते रहे। दोस्तों मैंने पहले भी बताया कि बाकी भी जो लीग्स चल रही है, Dhaka T twenty league, then वो कुछ टी टेन लीग चल रही है इसलिए वाली, और वुमेन्स की टीम्स का भी प्रेडिक्शंस के वीडियो में बनाना स्टार्ट कर दिया हूँ, क्योंकि दोस्तों उस पर ज़्यादा डेटा नहीं था मेरे पास, ज़्यादा एनालिसिस नहीं कर पा रहा था, इस वजह से मैंने उसको स्टार्ट नहीं किया था। अब थोड़ा बहुत डेटा और एनालिसिस अवेलेबल है जिसको मैं अभी भी चेक कर रहा हूँ दोस्तों, और अच्छी टीम्स बनाने की कोशिश आपके लिए कर रहा हूँ। बट ढाका टी ट्वेंटी लीग्स की टीम्स काफ़ी अच्छी जा रही है दोस्तों अपनी, तो आप ज़रूर वहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू.